Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, मेरे सामने आप ये देख रहे हैं बहुत ही सुंदर सा प्लांट है फूल वाला, जो कि सर्दियों में ही फूल करता है। इस प्लांट की केयर आपको कैसे करनी है ताकि आपका प्लांट स्वस्थ रहे और फूल भी ज़्यादा आए और नेक्स्ट टाइम के लिए भी आप इसके बल्ब को कैसे सेव कर सकते हो, इस वीडियो में आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखें बिना स्किप किए हुए। एंड वीडियो अगर आपको पसंद आए तो please like, share and channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आइकन के साथ। सो friends, Asiatic lily एक ऐसा प्लांट है जो कि बल्ब से ग्रो होता है, ये सीड से भी ग्रो होता है, लेकिन इसे मतलब ज़्यादा अच्छी ग्रोथ पाने के लिए ये प्लांट ज़्यादातर से बल्ब से ग्रो होता है। इसका अगर आपको बल्ब उगाना है तो आप इसका बल्ब ऑनलाइन भी मंगा सकते हो। इसका प्लांट थोड़ा महंगा मिलता है। ये प्लांट नर्सरी में एट्टी रुपीज़ के आसपास मिलता है, वन हंड्रेड से एट्टी रुपीज़ के आसपास ये प्लांट मिल जाता है। तो ये प्लांट देखिए, अगर आप इसके बल्ब मंगाएंगे तो बल्ब इसके सस्ते मिलते हैं और ऑनलाइन भी मिल जाते हैं। अदरवाइज़ आप नर्सरी वालों से भी बोलकर इसके बल्ब मंगा सकते हो। तो इसके लिए जो आपको पोट लेना है, तो सबसे स्टार्टिंग में हमें इसके पोट की बात करें तो आपको इसके लिए आठ से नौ इंच का पोट चाहिए होगा। उसमें होगा क्या, क्योंकि ये बल्ब से ग्रो करता है तो बल्ब हमें इसमें थोड़ा इसका नीचे की साइड दबाना होता है। नीचे की साइड इसलिए इसका बल्ब दबाते हैं ताकि इसका स्टेम देखिए आप, ये बहुत लंबा निकलता है। अगर हम इसका बल्ब थोड़ा नीचे ज़मीन में नहीं लगाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा लंबा सा इनका स्टेम हो जाता है। इसलिए हमें इसके पास एक स्टिक भी लगा देनी होती है, क्योंकि इस पर फूल देखिए आप बहुत बड़े साइज़ का निकलता है। और एक ही प्लांट पर इसमें सिर्फ इस प्लांट की एक ये भी खास बात है कि इसमें एक बार में ही कलियां बनती हैं। वो कलियां या तो इसमें चार से पाँच बनेंगी या फिर तीन बनेंगी, जितनी भी बनेंगी सिर्फ एक बार में ही इसकी कली बनेंगी। उसके बाद इसमें कोई फूल नहीं आता है। तो एक बार में जितनी कलियां बन गई सिर्फ वही बनती हैं। उसके बाद हमें इसकी फूल आने के बाद कट करके इस प्लांट इसे एक साइड में रख देना होता है। सो फ्रेंड्स, बात करते हैं इसमें पानी की। तो ये प्लांट जैसे कि हमारा बल्ब से ग्रो होता है तो इसमें हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना होता है। इसमें हमें सिर्फ पानी तभी डालना है तब हमें लगे कि इसकी मिट्टी बिल्कुल सूख सूख चुकी है, आपको इसमें तभी पानी डालना है मिट्टी चेक करके। बहुत ज़्यादा अगर हम इसमें पानी डालते हैं तो बल्ब होते हैं जो कि नीचे की साइड से गलना स्टार्ट हो जाते हैं। इसलिए आपको लगे मिट्टी बिल्कुल सूख चुकी है, ड्राई है, तभी पानी डालना है। इसके बाद नेक्स्ट आता है सनलाइट। इसमें आपको कैसी रखनी है, तो जिस टाइम तक आपके प्लांट पर फूल नहीं खिले हैं उस टाइम तक आप इसे पूरा दिन की धूप में रख सकते हो। उसके बाद क्या होगा, जैसे ही आपको लगे कि फूल आपके प्लांट पर खिल चुके हैं तो उसे आप ऐसी जगह पर रख दीजिए जहाँ पर उसे सिर्फ सुबह की एक या दो घंटे की ही धूप मिले, उससे ज़्यादा धूप ना मिले, क्योंकि पूरा दिन की धूप अगर आपके फूलों पर पड़ेगी तो इसके फूल मुरझा जाएंगे और जल्दी से ख़राब होना स्टार्ट हो जाएंगे। इस प्लांट की बहुत अच्छी खासियत ये है कि इस पर एक बार फूल आने के बाद कम से कम आठ से दस दिन तक इसके फूल ऐसे के ऐसे ही खिले होते हैं और बहुत सुंदर लगते हैं देखने में। इसके आपको कलर भी नर्सरी में बहुत सारे मिल जाते हैं, आप अपनी पसंद से कोई भी इसका कलर ला सकते हो। तो जब हम बल्ब ऑनलाइन मंगाते हैं उसमें हमें कलर का नहीं पता चलता है, लेकिन जब हम नर्सरी से प्लांट लेकर आते हैं तो वहाँ पर हमें कलर का पता चल जाता है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको इसकी मिट्टी कैसे तैयार करनी है, तो जैसे कि हमने बताया ये प्लांट है जो हमारा बल्ब से ग्रो होता है, तो बल्ब वाले प्लांट में अगर मिट्टी जमी हुई होगी या फिर पानी रुकेगा तो वो बल्ब नीचे की साइड से ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसमें थोड़ी वेल ड्रेन मिट्टी अगर आप रखोगे तो इसके लिए बहुत अच्छी होगी प्लांट के। उसके लिए आपको वन पार्ट मिट्टी लेना होगा, वन पार्ट रेत लेना होगा, वन पार्ट आपको उसमें खाद लेनी होगी। वो खाद आप वर्मी कंपोस्ट भी ले सकते हो और गोबर की खाद भी ले सकते हो। इसके अलावा जब हम मिट्टी तैयार करके अच्छी प्लांट को लगा देते हैं तो वो कलियां आने तक उसके लिए काफ़ी होता है, लेकिन उसके बाद जिस टाइम पर हमारे प्लांट पर फूल खिले होते हैं उस टाइम पर उसे ज़्यादा एनर्जी चाहिए होती है। तो हमें करना क्या होता है, अपने प्लांट में फूल खिलने के बाद वन वीक में या फिर पंद्रह दिन में आपको जब भी अच्छा लगे तो आपको इसमें लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के डालना होता है। उस लिक्विड को जैसे कि गोबर की खाद हो गया तो पानी में घोल कर वो भी आप इसमें डाल सकते हो, लेकिन नाइट्रोजन ज़्यादा ना डालने की बजाय नाइट्रोजन से क्या होगा, इसमें पत्तियां ज़्यादा बनेंगी, फूल सिर्फ एक या दो खिलेगा। तो इसके अलावा हमें इसमें यहाँ पर देखिए क्या लेना है, आपको N P K nineteen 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 ये वाली खाद लेनी है या फिर D A P N P K, ये भी थोड़े दाने लेकर आपको पानी में घोल लेना है और उनका लिक्विड बना के वन वीक में या फिर पंद्रह दिन में आपको इस प्लांट में डालते रहना है। उससे इसमें बहुत अच्छी खाद मिलेंगी और इसके फूल भी अच्छे खिलेंगे। एक बार में ही कम से कम पाँच कलियां बनेंगी, पाँच से छः कलियां इस प्लांट पर बनती हैं। तो हमारे प्लांट पर भी देखिए दो कलियां और बनी हुई थी, लेकिन ये हमारे बच्चों ने तोड़ दी थी यहाँ से। और इसकी कली भी देखिए आप, बहुत सुंदर लगती है बनी हुई, क्योंकि काफ़ी मोटी से शेप की होती है इसकी कली, जो कि देखने में बहुत सुंदर लगती है।
अगर इस प्लांट को आप लगा रहे हैं, आपके पास ज़्यादा जगह है, आपका पोट ज़्यादा बड़ा है, तो एक ही पोट में आप इसके अगर तीन से चार बल्ब लगाते हैं तो एक पोट में बहुत सुंदर लगेंगे फूल इसके खिले हुए, क्योंकि इसके काफ़ी बड़ी साइज के फूल होते हैं। तो आप एक पोट में ही कलरफुल इसके बल्ब लगा सकते हो, या फिर कहीं पर क्यारी होती है तो क्यारी में भी इसके एक साथ ही फूल जब खिलते हैं तो बहुत सुंदर लगते हैं। ये प्लांट डेकोरेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। फूल आने के बाद आप इसे डेकोरेशन के लिए भी रख सकते हो। इस प्लांट में कोई कीड़ा वगैरह भी ज़्यादा नहीं लगता है, ये भी इसकी एक खासियत है प्लांट की। लेकिन अगर आपको बाई चांस लगता है कि ब्लैक कलर का जो चिपचिपा सा कीड़ा होता है वो इस पर लग गया है, तो हमें करना क्या है, एक स्पून आपको नीम ऑयल ले लेनी है और एक लीटर गर्म पानी ले लेना है। और गर्म पानी में नीम ऑयल बहुत अच्छे से मिक्स हो जाता है। उसे थोड़ा और अच्छे से वो मिक्स हो जाए, उसमें आपको या तो कोई भी आप हैंड वॉश ले सकते हो या फिर शैम्पू ले सकते हो। उसे अच्छे से जब हम मिक्स करते हैं, हिलाते हैं, तो वो बहुत अच्छे से स्प्रे करने के लिए तैयार हो जाता है। वो आप इस पर पंद्रह दिन में एक बार स्प्रे करिए तो इस पर कोई भी कीड़ा कुछ भी आपको नहीं दिखाएगा, मीली बग वगैरह कुछ भी नहीं लगेगा। इससे ये प्लांट हमारा बहुत अच्छे से स्वस्थ रहता है। सो friends, अगर आप इसका बल्ब नेक्स्ट ईयर के लिए भी सेव करके रखना चाहते हो तो आपको करना क्या है, अभी जैसे हमारे प्लांट पर देखिए फूल खिले हुए हैं, लेकिन इन फूलों को थोड़ा स्पैंड होते ही हमें इन्हें कट कर देना है बिल्कुल नीचे से, और कट करके हमें इसे प्लांट को ऐसे के ऐसे ही अपना एक साइड में रख देना है। उससे क्या होगा कि ये हमारे पास नेक्स्ट ईयर के लिए भी सेव हो जाएगा अगर हम इसे टाइम से कट कर देंगे तो। अगर हम इसमें फूलों को कट नहीं करते हैं तो इसमें बीज बनना स्टार्ट हो जाता है और फिर प्लांट सारी अपनी एनर्जी बीज बनने में ही लगा देता है। तो हमें इसमें बीज बनने नहीं देना है, नेक्स्ट ईयर के लिए इसे सेव रखना है। सो friends, इस वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो पसंद आए। तो thank you so much, bye bye.